आप देख रहे हैं तीश खबर 24 और वक्त है खब्रों का सिंग्राली जिले में सोन नदी में पानी पी रहे बुज़ुर्ग को अचानक मगर मक्ष खीच ले गया कटना के 15 घंटे बीप जाने के बाद अभी तक उसका कोई पता नहीं चला है बुज़ुर्ग के तलाश में रेस्क्यू आपरेशन नदी में किया जा रहा है लेकिन अब तक उसके संबन्ध में किसी भी प्रकार की जानकारी नहीं मिली है वहीं नदी के घाट पर भारी भीडे कत्रत है गता के संबन में बताया गया कि सिंग्रॉली जिले के गढ़भा थाने के तमई गाउं का रहने वाला रमधन केवट उम्र पचपन वर्श्री व्यक्ति क्योटली गाउं से निकली सोन नदी में बीती शाम पानी पी रहा था इसी दोरान अचानक मगरमक्ष ने जहपट्टा मारते हुए बुजूर्ग को अपनी ओर खीच ले गया और बुजूर्ग नदी की गहराईयों में समा गया प्रतेक्ष दर्शियों ने ततकाल इसकी जानकारी पुलिस को दी मौके पर पहुची पुलिस ने कुछ समय बाद रस्क्यू उपरेशन शुरू कर दिया है लेकिन घटना के 15 घंटे बीच जाने के बाब जूद भी अब तक बुजूर्ग का कोई पता नहीं चला वही घटना के बाद परिजनों का रोरो कर बुरा हाल है सोन नदी के घाट पर भारी भीड एक अत्रत है पुलिस पूरे स्थिती पर नजर बनाए हुए है